देखो first question is which one of the following is incorrect. इसमें से कौन सा करेक्ट नहीं है? तो करेक्ट नहीं है, सबसे पहला है कि flower is a modified stem, fruit of coconut is called drupe, onion belongs to Liliaceae. इसमें से कौन सा सही है? <clears throat> देखो फ्लावर को हम लोग मॉडिफाइड स्टेम बोलते हैं। फ्लावर का जो है, flower is a modified stem, मतलब एक अगर प्लांट है तो प्लांट का दो सिस्टम होता है। ऊपर वाला जो सिस्टम होता है वो शूट सिस्टम होता है, नीचे वाला सिस्टम को रूट सिस्टम बोलते हैं। तो ये स्टेम के ऊपर ही फ्लावर लगता है ना, यहीं पे फ्लावर लगता है, रूट्स के पास फ्लावर नहीं आता है, इसीलिए इसका नाम है flower is a modified stem. ठीक है, नेक्स्ट आ जाओ। Next is which is amphibian of plant kingdom. Plant kingdom का एम्फीबियन किसको बोलते हैं? एम्फीबियन का मतलब होता है ऐसा ऑर्गेनिज्म, ऐसा एनिमल जो कि लैंड और वाटर दोनों पे सर्वाइव कर सके, लैंड पे भी रह सके, वाटर पे भी रह सके। लैंड को बायो में क्या बोलते हैं या जूलॉजी में? लिथोस्फेयर, लिथोस्फेयर बोलते हैं। और वाटर को क्या बोलते हैं? हाइड्रोस्फेयर। तो हाइड्रोस्फेयर पे भी रह सके और लिथोस्फेयर पे भी रह सके, ऐसा एनिमल कहलाता है एम्फीबियन। जैसे एग्जाम्पल फ्रॉग, मेढक, मेढक अंदर और बाहर, लिथोस्फेयर पे भी रहेगा, लैंड पे भी रहेगा, पानी में भी रहेगा। तो उसी तरह प्लांट्स के अंदर ब्रायोफिटा है, ब्रायोफिटा भी लैंड और वाटर दोनों पे थ्राइव कर सकता है। और बहुत ओल्ड, ये बहुत ओल्ड प्लांट का स्पीसीज है, प्लांट का बहुत ओल्ड टाइप है bryophyta. The protein part of an enzyme, enzyme का प्रोटीन पार्ट, एंजाइम जो होता है ये ऐसा केमिकल होता है, ऐसा केमिकल है जो कि डाइजेस्ट करता है, डाइजेस्ट करता है आपका फूड, खाना को डाइजेस्ट करने वाला केमिकल का नाम एंजाइम है। ठीक है, तो ये इसके एंजाइम का जो प्रोटीन वाला हिस्सा होता है उसको एपो एंजाइम बोलते हैं। एंजाइम का ऐसा हिस्सा जो प्रोटीन से मिलके बना है उसको एपो एंजाइम बोलते हैं। तो proteinaceous part of enzyme is called apoenzyme. Next आ जाओ, फादर ऑफ टेक्सोनॉमी। टेक्सोनॉमी का मतलब होता है कि जो अभी हम लोग सिस्टम बनाए हैं, जो सिस्टम बनाए हैं जिसके हिसाब से हम लोग अलग अलग किंगडम फाइलम क्लास में डिवाइड किया ना, मोनेरा, प्रोटिस्टा, फंगी, प्लांटे और लास्ट में एनिमेलिया। तो ढेर सारा अलग अलग कैटेगरीज में डिवाइड किए हैं, रखे हैं अलग अलग कैटेगरीज में। तो इस टेक्सोनॉमी को जनक, टेक्सोनॉमी का जनक किसको बोलते हैं? कार्लस लीनियस। इसका पूरा नाम है कार्लस।
कार्लस लीनियस। इसी के कंट्रीब्यूशन से हम लोग इतना आगे बढ़ पाए हैं, इसीलिए इसको फादर ऑफ टेक्सोनॉमी बोलते हैं। Hanging root system of banyan tree. Banyan tree के अंदर, बनियान का मतलब होता है बरगद का पेड़, बरगद का पेड़ के अंदर जो हैंगिंग रूट सिस्टम है उसको प्रॉप रूट बोलते हैं। इसका मतलब अगर ये <coughs> बरगद का पेड़ है तो यहाँ से रूट्स लटकता है जिसपे बच्चे लोग झूला झूलते हैं, यहाँ से रूट्स लटकेगा, एकदम मोटा मोटा रूट्स लटकेगा, और इसी रूट्स का नाम है प्रॉप रूट। प्रॉप रूट अगर इसको छोड़ दिया जाए तो ये नीचे जाके जमीन तक टच हो जाएगा और जमीन से फिर से वो लेने शुरू कर देगा पानी और खाना। तो इसमें बच्चे लोग झूलते हैं ना, झूला झूलते हैं बनियान ट्री में, वही है prop root. Next, transport of water, symplast pathway takes place through. Symplast का मतलब होता है साइटोप्लाज्म से होकर अगर पानी गुजर रहा है सेल के अंदर, सेल के अंदर अगर पानी गुजर रहा है और वो साइटोप्लाज्म अंदर से होकर गुजर रहा है तो ये वाला ट्रांसपोर्ट कहलाता है सिम्प्लास्ट पाथवे। ठीक है, एपोप्लास्ट मतलब सेल के बाहर बाहर से अगर जाएगा तो, तो ये साइटोप्लाज्म से होता है। Next, incomplete oxidation of glucose. Glucose का इनकम्प्लीट ऑक्सीडेशन का मतलब होता है, ग्लूकोज का फॉर्मूला होता है C six H twelve O six, और इसका इनकम्प्लीट ऑक्सीडेशन मतलब अगर कंप्लीट ऑक्सीडेशन होता, कंप्लीट ऑक्सीडेशन होता तो ये बना लेता सी ओ टू और पानी, ये हो गया कंप्लीट ऑक्सीडेशन। ठीक है, पूरी तरह से ऑक्सीडेशन का मतलब होता है टूटना, ऑक्सीजन की मदद से अगर कोई चीज टूट रहा है तो उसको क्या बोलते हैं, ऑक्सीडेशन। तो ग्लूकोज को तोड़ रहे हो ऑक्सीजन की मदद से, तो ग्लूकोज टूटेगा तो बनेगा कार्बन डाइऑक्साइड और पानी, तो ये कंप्लीट ऑक्सीडेशन है। अगर इनकम्प्लीट ऑक्सीडेशन होगा तो अल्कोहल और सी ओ टू बनेगा। इसका मतलब अगर ग्लूकोज को तोड़ रहे हैं लेकिन यहाँ पे ऑक्सीजन जितना चाहिए था उससे 50% ही है, मान लो एक लीटर ऑक्सीजन चाहिए था पूरा ग्लूकोज को तोड़ने के लिए, तुम्हारे पास 500 एम एल ही है, आधा ही है, 500 एम एल मतलब आधा, आधा लीटर है, हाफ लीटर है, तो इसका पूरा ब्रेकडाउन नहीं हो पाएगा। तो ये क्या बनेगा, ये बनेगा अल्कोहल C two H five O H, ये अल्कोहल बना और सी ओ टू बनेगा। सी ओ टू तो बनेगा ही, पानी के जगह पे क्या बनेगा, अल्कोहल। ये है कंप्लीट ब्रेकडाउन, ये है इनकम्प्लीट ब्रेकडाउन। ठीक है, तो एग्जाम में कंप्लीट ब्रेकडाउन भी आ सकता है, इनकम्प्लीट वाला भी आ सकता है। कंप्लीट ब्रेकडाउन होगा तो सी ओ टू और पानी बनता है, और इनकम्प्लीट ब्रेकडाउन होगा तो इथाइल अल्कोहल, इसको बोलते हैं इथाइल अल्कोहल, इथाइल अल्कोहल और कार्बन डाइऑक्साइड बनेगा। कहाँ पे होता है ये, ईस्ट वगैरह करता है, ईस्ट जो देसी शराब बनता है महुआ से, वो इसी तरह बनता है। Kranz anatomy is found in C four plants, ये पिछले वाले सेट में भी था, सेम क्वेश्चन है क्रांज एनाटॉमी वाला।
Next, the microbacteria found in roots of leguminous plant is rhizome, rhizobium. मतलब लेग्यूमिनस का मतलब होता है, देखो ये वाला वर्ड अगर कहीं पे बायो में आ रहा है तो इसका मतलब होता है दाल। दाल का जो पौधा होता है ना वो कहलाता है लेग्यूमिनस प्लांट, ठीक है। तो लेग्यूमिनस प्लांट के रूट के अंदर राइजोबियम नाम का बैक्टीरिया रहता है और ये काम क्या करता है, ये काम करता है नाइट्रोजन फिक्सेशन में मदद करता है। तो यहाँ से तेरा दो क्वेश्चन आ सकता है कि राइजोबियम बैक्टीरिया काम क्या करता है, नाइट्रोजन फिक्सेशन, और लेग्यूमिनस प्लांट के रूट में कौन सा बैक्टीरिया है, राइजोबियम। नाइट्रोजन फिक्सेशन का मतलब क्या होता है, हवा से नाइट्रोजन को ले और प्लांट को दे दे, क्योंकि हवा में नाइट्रोजन है और प्लांट इस नाइट्रोजन को यूज नहीं कर पाता है। तो हवा वाला नाइट्रोजन को अगर प्लांट को पहुंचाना है खाना के रूप में तो वो कहलाता है नाइट्रोजन फिक्सेशन। तो हवा का नाइट्रोजन को घोल देता है और घोल करके प्लांट को दे देता है खाना के रूप में, वो काम करने वाला बैक्टीरिया है राइजोबियम, क्योंकि प्लांट हवा का नाइट्रोजन यूज नहीं कर पाता है, वो गैस फॉर्म में। The age of a tree is determined by counting the number of annual ring. कितना एक ट्री का एज हो रहा है उसको डिटरमाइन करने के लिए पहले अगर मान लो ये ट्री है और ये ट्री जब कटेगा तो यहाँ से अगर मान लो इसको काट दोगे तो यहाँ से काट दोगे तो ये ट्री ऐसा दिखेगा, ऐसा दिखेगा, और इसी के अंदर छोटा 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 ऐसे ऐसे रिंग रहेगा। लकड़ी अगर कटता है <clears throat> तो देखते हो ना रिंग रिंग के जैसा गोल गोल होता है, तो वही रिंग कहलाता है एनुअल रिंग। कितना एनुअल रिंग है उसको काउंट कर लो तो ट्री का एज पता चल जाएगा कि वो कितना साल पुराना पेड़ था। तो यही है annual ring. <clears throat> Racemose inflorescence, the smallest flower is. Racemose inflorescence में जो सबसे छोटा फ्लावर होगा वो सबसे ऊपर होगा। रेसी इनफ्लोरेसेंस का मतलब होता है फ्लावर का गुच्छा। तो ऐसा फ्लावर का गुच्छा जो कि रेसिमोज अरेंजमेंट लिए हुए है, मतलब गोल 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 गुच्छा है, तो उसमें से सबसे छोटा फ्लावर सबसे ऊपर में होगा और नीचे जैसे चलते जाओगे उसमें बड़ा बड़ा फ्लावर आते जाएगा। जैसे एग्जांपल ले लो गेंदा का फूल का। गेंदा का फूल का अगर बाहर वाला पंखुड़ी देखोगे तो बहुत बड़ा बड़ा रहता है, जैसे अंदर चलते जाओगे छोटा छोटा पंखुड़ी आएगा। तो वही वही है, टॉप पे सबसे छोटा फ्लावर होता है। The process in which water is supplied to the plant, plant के अंदर वाटर पहुँचाने वाला प्रोसेस है ऑस्मोसिस। तो ऑस्मोसिस का मतलब क्या होता है? ऑस्मोसिस का मतलब होता है कि सॉल्वेंट, सॉल्वेंट का मतलब होता है पानी, पानी का मूवमेंट हायर कॉन्सेंट्रेशन से लोअर कॉन्सेंट्रेशन की ओर अगर हो रहा है तो इसी को ऑस्मोसिस बोलते हैं। पानी अगर हायर कॉन्सेंट्रेशन से लोअर कॉन्सेंट्रेशन की ओर मूव कर रहा है, जा रहा है, तो उस प्रोसेस का नाम है ऑस्मोसिस। और ऑस्मोसिस से ही पानी पहुँचता है पेड़ पौधा के अंदर।
तो पेड़ पौधा के अंदर पानी पहुंचाना है तो इस प्रोसेस का नाम है ऑस्मोसिस। और इसमें होता क्या है, हायर कॉन्सेंट्रेशन से पानी ट्रैवल करता है लोअर कॉन्सेंट्रेशन की ओर। इसका मतलब क्या है, जहां पे पानी ज़्यादा है वहां से पानी निकल करके उस जगह पे जाता है जहां पे पानी का कमी है। तो नीचे ज़मीन में अगर बहुत सारा पानी है और प्लांट्स के पास पानी नहीं है, प्लांट्स एकदम प्यासा है अभी, तो ज़मीन से पानी निकल करके रूट्स के सहारे प्लांट के अंदर घुस जाएगा। ये प्रोसेस कहलाता है ऑस्मोसिस। तो जहाँ पे भी पानी ज़्यादा रहता है उसको बोलते हैं हायर कॉन्सेंट्रेशन, जहाँ पानी कम रहता है वहाँ बोलते हैं लोअर कॉन्सेंट्रेशन। तो अगर पानी ज़्यादा से कम की ओर अगर ट्रैवल कर रहा है तो इसी प्रोसेस का नाम है ऑस्मोसिस। क्रेब्स साइकिल क्लोरोप्लास्ट के अंदर होता है, क्योंकि क्लोरोप्लास्ट ही किचन ऑफ द सेल होता है। क्लोरोप्लास्ट को हम लोग क्या बोलते हैं, सेल का ये किचन है, सेल का खाना यहीं पे बनता है। और क्रेब्स साइकिल का ही मतलब खाना बनाने वाला प्रोसेस है। तो kitchen of the cell chloroplast कहलाता है, इसीलिए क्रेब्स साइकिल यहीं पे होगा। क्रेब्स साइकिल CO2 को कन्वर्ट कर देता है ग्लूकोज में, C six H twelve O six, फिर इसको तोड़ देगा, एटीपी बना लेगा, एनर्जी। जिब्रेलिन, जिब्रेलिन सबसे पहले एक फंगी में खोजा गया था। जिब्रेलिन क्या है, ये प्लांट ग्रोथ हार्मोन है, ये है प्लांट ग्रोथ हार्मोन। ऐसा हार्मोन जो कि प्लांट को ग्रो करवाता है वो कहलाता है जिब्रेलिन, ठीक है। तो प्लांट ग्रोथ हार्मोन है और ये सबसे पहले एक फंगी में डिस्कवर किया गया था, फंगी में इसको खोजा गया था। कैल्विन साइकिल लाइट से इंडिपेंडेंट होता है, डजेंट डिपेंड ऑन लाइट का मतलब होता है कि लाइट से इसका कोई लेना देना नहीं है। तो एक फोटोसिंथेसिस के अंदर दो रिएक्शन होता है। फोटोसिंथेसिस प्लांट का जब खाना बनेगा तो उसमें दो रिएक्शन होगा, एक रिएक्शन कहलाता है लाइट रिएक्शन, एक रिएक्शन कहलाता है डार्क रिएक्शन। इसी डार्क रिएक्शन का दूसरा नाम है कैल्विन साइकिल, ठीक है। इसी डार्क रिएक्शन का दूसरा नाम है कैल्विन साइकिल। लाइट रिएक्शन में लाइट का जरूरत पड़ता है, डार्क रिएक्शन में लाइट का कोई जरूरत नहीं है, बिना लाइट का भी ये रिएक्शन होगा और उसी का नाम है Calvin cycle. The main constituent of chlorophyll, chlorophyll के अंदर मैग्नीशियम बहुत ज्यादा मात्रा में होता है, मैग्नीशियम बहुत ज्यादा मात्रा में होगा क्लोरोफिल के अंदर। हम्म, कोचिंग। मैग्नीशियम क्लोरोफिल में, क्लोरोफिल में मैग्नीशियम बहुत ज़्यादा मात्रा में प्रेजेंट रहता है, तो ये याद रखना है आपको, मैग्नीशियम से मिलके बनता है। क्रॉसिंग ओवर पैकाइटिन स्टेज में होता है, सेल डिवीजन का ये स्टेज है, और सेल डिवीजन का इस स्टेज में क्या होता है, एक क्रोमोसोम है, ये मान लो मेल के साइड से आ रहा है, पापा के साइड से आ रहा है, एक क्रोमोसोम है जो कि फीमेल के साइड से आ रहा है, मम्मी के साइड से आ रहा है।
तो क्रोमोसोम का ये वाला पैर इस क्रोमोसोम के पैर के साथ क्रॉस हो जाएगा। इसका मतलब कि ये क्रोमोसोम और ये क्रोमोसोम आएगा साथ में और अपना एक एक सेगमेंट एक्सचेंज कर लेगा। मतलब इस क्रोमोसोम का ये वाला पार्ट है, देखो इस वाले क्रोमोसोम का मान लो ये वाला पैर है ब्लू कलर का, ठीक है, इस वाले क्रोमोसोम का ये वाला पैर मान लो ये देखो ग्रीन कलर का, ठीक है। तो इस स्टेज में क्या होगा, ये ग्रीन वाला कलर इसमें जुड़ जाएगा, ये ब्लू वाला इसमें जुड़ जाएगा। तो ये ब्लू वाला अगर आके इसमें जुड़ जाए और ये ग्रीन वाला जाके उसमें जुड़ जाए तो इसी को बोलते हैं हम लोग क्रॉसिंग ओवर। और ये क्रॉसिंग ओवर होता है पैकाइटीन स्टेज में। तो क्रॉसिंग ओवर का मतलब सेगमेंट का एक्सचेंज हो जाना। एक मम्मी वाला क्रोमोसोम आधा टूट के पापा वाले में जुड़ जाएगा, पापा वाला क्रोमोसोम का आधा टूट के मम्मी वाले में जुड़ जाएगा, यही कहलाता है क्रॉसिंग ओवर। और ये पैकाइटीन स्टेज में होता है। Vascular bundle in which xylem is present on both side of phloem. Phloem अगर यहाँ पे है और जाइलम अगर साइड में प्रेजेंट है, मतलब यहाँ पे भी जाइलम है और यहाँ पे भी जाइलम है, तो इस वाले अरेंजमेंट को हम लोग बोलते हैं बाई कोलैटरल। बाई का मतलब होता है दो ठो, तो दो ठो जाइलम दिख रहा है तुमको। कोलैटरल का मतलब होता है आजू बाजू, तो फ्लोएम के आजू बाजू में अगर दो ठो जाइलम है तो उसको बाई कोलैटरल बोलते हैं। बाई का मतलब क्या होता है, टू, तो यहीं से तुमका ऑप्शन टिक लग जाएगा, बाई और किसी में नहीं है, तो बाई तो बस एक ही में है, और बोथ साइड का मतलब दोनों साइड में, तो दोनों साइड से आपको पता लगा लेना है, बाई तो यहीं एक ही ऑप्शन में दिख रहा है, तो दोनों साइड में जाइलम है, bicollateral. Protein synthesis is related to ribosome, कल वाला ही क्वेश्चन है, बोले थे कि राइबोसोम आ जाए या रफ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम आ जाए, दोनों सेम चीज है, दोनों में टिक लगा सकते हैं, दोनों आपका सही हो जाएगा। बाइनोमियल नोमेनक्लेचर, बाइनोमियल नोमेनक्लेचर में दो ठो नाम लिखते हैं, एक जीनस लिखते हैं, एक स्पीसीज लिखते हैं, तो इसी को बोलते हैं बाइनोमियल नोमेनक्लेचर। जैसे होमो सेपियंस, होमो हो गया जीनस, सेपियंस हो गया स्पीसीज। होमो सेपियंस इंसान का नाम है। Division of nucleus is called karyokinesis. देखो कैरियो वर्ड कहीं पे भी बायो में दिखे इसका मतलब होता है न्यूक्लियस, और काइनेसिस वर्ड बायो में कहीं पे भी दिखे तो इसका मतलब होता है ब्रेकिंग या डिवीजन। ब्रेकिंग बोलो या डिवीजन बोलो। तो पूछ रहा है कि डिवीजन ऑफ न्यूक्लियस को क्या बोलते हैं, तो तुरंत कैरियोकाइनेसिस में टिक लगा देंगे।
Emphysema is a disorder related to respiration. Emphysema में आपका जो लंग्स होता है उसके अंदर जो टिश्यूज है वो टिश्यूज हार्ड हो जाता है, कड़क हो जाता है। और ये कब होता है? जब आप डस्ट वाले जगह पे काम करते हैं। ऐसा फैक्ट्री में अगर मजदूर काम कर रहा है जिस फैक्ट्री में बहुत डस्ट उड़ता है, जैसे सीमेंट का फैक्ट्री, जैसे आपका जो वो क्रेशर चलता है जिससे गिट्टी बनता है, वहाँ पे कोई मजदूर काम कर रहा है तो वहाँ हमेशा डस्ट उड़ते रहेगा और ये डस्ट तेरे लंग्स में जा जा के जमा होते रहेगा और जमा होते होते लंग्स को पूरा कड़क बना देगा, हार्ड बना देगा। तो उसी बीमारी का नाम है एम्फाइसीमा। ये रेस्पिरेशन से रिलेटेड है, सांस से रिलेटेड बीमारी है। Water vascular system is characteristics of Echinodermata. Echinodermata में वाटर वास्कुलर सिस्टम होता है, ये याद रखने वाला चीज है, ये लर्न करना पड़ेगा आपको, रटने वाला चीज है। वाटर वास्कुलर सिस्टम इकाइनोडर्मेटा में पाया जाता है। इंटरनल ईयर, कल वाला ही क्वेश्चन है। इंटरनल ईयर में एक लिक्विड भरा हुआ रहता है, इस लिक्विड का नाम है इंडोलिम्फ। ये एक लिक्विड है जो कि इंटरनल ईयर में भरा हुआ है, अंदर कान में एक लिक्विड भरा हुआ है, उसी लिक्विड का नाम endolymph. Structural functional unit of kidney nephron कहलाता है। नेफ्रॉन को स्ट्रक्चरल और फंक्शनल यूनिट बोलते हैं। दिखने में कैसा होता है? दिखने में कुछ ऐसा होता है, ये देखे होगे डायग्राम इसका, ऐसा डायग्राम होता है इसका। देखो ये है डायग्राम नेफ्रॉन का, ये नेफ्रॉन है, ये ऐसे आगे जाकर के पूरा ऐसे ऐसे करके घूम जाता है। किसी को बोलते हैं किडनी का स्ट्रक्चरल और फंक्शनल यूनिट। पेसमेकर, ऐसे नोड को पेसमेकर बोलते हैं। हार्ट के अंदर, हार्ट के अंदर ये ऐसे नोड ही हैं जो कि आपका हार्ट बीट को स्टार्ट करता है। दिल को धड़काने का काम यही करता है ऐसे नोड, दिल को धड़काने का काम करता है, इसलिए इसको पेसमेकर बोलते हैं। How many times a cell divide to produce 256 cell? 256 cell बनाने के लिए सेल को कितनी बार डिवाइड करना पड़ेगा? तो अगर माइटोटिकली बन रहा है, माइटोटिकली बन रहा है तो 256 सेल बनाना है, <clears throat> 256 सेल बनाना है। और माइटोसिस आपको बताता है कि एक सेल चार सेल बनाता है, एक सेल से चार सेल बनता है, फिर वो चार आठ बन जाता है, फिर वो आठ सोलह बन जाता है, सोलह से बत्तीस बन जाता है। तो ऐसे ऐसे चलते रहेंगे, दो सौ छप्पन कितना बार में आएगा? एट डिवीजन में। Carbohydrate digesting enzyme amylase, amylase आ जाए या सेलिवरी अमाइलेज आ जाए, दोनों सेम चीज है, कल भी बता रहे थे, सेलिवरी अमाइलेज या अमाइलेज दोनों सेम चीज है, या पैनक्रियाटिक अमाइलेज आ जाए, ये भी आपका स्टार्च ही डाइजेस्ट करेगा। स्टार्च क्या होता है या कार्बोहाइड्रेट क्या होता है? कार्बोहाइड्रेट का मतलब ऐसा खाना में मौजूद केमिकल जो कि मीठा होता है। तो खाना के अंदर मीठा जो भी है वो सब कार्बोहाइड्रेट। चावल को ज़्यादा देर चबाओगे तो मीठा लगने लगेगा, रोटी ज़्यादा देर चबाओगे मीठा लगेगा, आलू ज़्यादा देर चबाओगे मीठा लगेगा, तो सब कार्बोहाइड्रेट है। और इसको पचाने वाला एंजाइम का नाम है अमाइलेज। अमाइलेज ही इसको पचाता है, तो वो अगर सेलिवरी अमाइलेज होगा तो भी पचा देगा, पैनक्रियाटिक अमाइलेज होगा तो भी पचा देगा। डीएनए का सिंथेसिस कल ही बता रहे थे, एस फेज में डीएनए का सिंथेसिस होता है। सेल के पास तीन फेज होता है, जी वन, एस और जी टू। तो ये जो एस फेज है यहीं पे डीएनए बनता है, तो ये एस फेज है। इपिनेफ्रिन और नॉर इपिनेफ्रिन को इमरजेंसी हार्मोन बोलते हैं। इमरजेंसी हार्मोन का मतलब इपिनेफ्रिन का दूसरा नाम है एड्रीनलिन, एड्रीनलिन, और नॉर एपिनेफ्रिन का दूसरा नाम है नॉर एड्रीनलिन। क्या काम करता है ये? फियर और फाइट हार्मोन है, फियर या फाइट। अगर आपको गुस्सा आएगा तो भी ये हार्मोन रिलीज होगा, अगर आपको डर लगेगा तो भी हार्मोन रिलीज होगा, अगर आपको कहीं से भागना है तेजी से तो भी ये हार्मोन रिलीज होगा, आपका लड़ाई हो जाएगा तो भी ये हार्मोन रिलीज होगा। तो लड़ाई होने में, गुस्सा होने में या डर लगने में जो हार्मोन शरीर में रिलीज होता है उसी हार्मोन का नाम है एड्रीनलिन या नॉर एड्रीनलिन। इसी का दूसरा नाम है इपिनेफ्रिन या नॉर एपिनेफ्रिन। सब सेम चीज है। इपिनेफ्रिन को ही एड्रीनलिन बोलते हैं, नॉर एपिनेफ्रिन को ही नॉर एड्रीनलिन बोलते हैं। कहाँ से निकलता है? किडनी के ऊपर से। किडनी के ऊपर एड्रीनल ग्लैंड होता है, वही ये हार्मोन बनाता है, जो कि आपको जब भी डर लगेगा या गुस्सा आएगा या किसी से लड़ाई हो जाएगा तो ये हार्मोन सिक्रेट हो जाएगा। लार्ज ब्रेन, सेरिब्रम को लार्ज ब्रेन बोलते हैं। ब्रेन का तीन हिस्सा होता है, fore brain, mid brain, hind brain. Fore brain आगे वाला ब्रेन होता है, आगे में जो दिमाग है वो फोर ब्रेन है, बीच वाला दिमाग मिड ब्रेन है, और पीछे एक छोटा दिमाग होता है उसको हाइंड ब्रेन बोलते हैं। तो आगे वाला दिमाग सबसे बड़ा है, वही है cerebrum. Cellulose is a polymer of glucose. Glucose अगर ढेर सारा ग्लूकोज मॉलिक्यूल एक साथ चिपक जाएगा तो वो बना लेगा सेल्यूलोज। तो सेल्यूलोज बनता है ग्लूकोज से। पॉलीमर का मतलब अगर एक साथ ढेर सारा सेल्यूलोज चिपक जाएगा, ये ग्लूकोज चिपक जाएगा तो वो बना लेगा सेल्यूलोज। 70 एस राइबोसोम प्रोकैरियोट्स में पाया जाता है और 80 एस राइबोसोम यूकैरियोट्स में पाया जाता है। ये याद रखना है, ये अच्छा क्वेश्चन है। इसका मतलब कि राइबोसोम का दो हिस्सा है, एक 70 एस एक 80 S. 70 S ribosomes prokaryotic cells में पाया जाता है। ये प्रोकैरियोटिक सेल पुराना सेल है, ओल्ड सेल।
और यूकैरियोटिक सेल नया सेल है, नए जमाने का सेल जो हम लोगों के पास है। प्रोकैरियोटिक सेल बैक्टीरिया लोगों के पास होता है, बैक्टीरिया या वायरस जो छोटा छोटा चीज़ है उसके अंदर एक पुराना जमाना का सेल है प्रोकैरियोट्स, इसके अंदर सेवेंटी एस राइबोसोम है। हम लोगों के पास या चिड़िया के पास या कुत्ता बिल्ली के पास यूकैरियोट्स, यूकैरियोटिक सेल है और इसके पास एटी एस राइबोसोम है। Ball and socket joint is present in knee के पास बॉल एंड सॉकेट जॉइंट नहीं होता है। ये जो घुटना है आपका, ये घुटना के पास बॉल एंड सॉकेट जॉइंट नहीं है, ये इसके पास है, आपका कंधा के पास, शोल्डर के पास। तो शोल्डर यहाँ ऑप्शन है ball and socket joint, none of this नहीं होगा, शोल्डर में टिक लगा दो। ये आपके पास क्या है, ball and socket joint. Uricotelic का मतलब होता है कि ऐसा ऑर्गेनिज्म जो कि यूरिया सिक्रेट करता है, मतलब कि यूरिन के थ्रू या फीसेस के थ्रू अगर यूरिया निकल रहा है तो उसको यूरिकोटेलिक बोलते हैं। तो इंसेक्ट भी यूरिया निकालेगा, लिजर्ड का मतलब होता है छिपकली, ये भी यूरिया निकालेगा, बर्ड्स भी यूरिया निकालेगी, इसीलिए ऑल है। In humans heart is tricuspid valve. Tricuspid valve right atria और राइट वेंट्रिकल के बीच में होता है। अगर हार्ट का स्ट्रक्चर देखोगे तो वहां पे चार चेंबर हैं। ऊपर वाला चेंबर को एट्रिया बोलते हैं, ऊपर वाले को एट्रिया, और नीचे वाले को वेंट्रिकल बोलते हैं। तो ऊपर वाला एट्रिया, नीचे वाला वेंट्रिकल है। जो आपका लेफ्ट हैंड साइड है उसको लिखते हैं हार्ट का राइट साइड, और जो आपका राइट हैंड साइड है इसको लिखते हैं हार्ट का लेफ्ट साइड। तो जो राइट एट्रिया और right ventricle, right atria right ventricle के बीच में होता है उसको हम लोग बोलते हैं right atria and right ventricle के बीच वाले को बोलते हैं हम लोग tricuspid valve. Hello, yes sir. Hmm, it is it online और offline sir?
Interview is online, but uh, you have to teach as a offline when you got selected.
Oh no sir, I am not interested. Tricuspid का मतलब होता है कि ये एक दरवाजा है जिस दरवाजा से खून ऊपर वाले साइड से नीचे वाले साइड तक पहुंचता है। तो खून को ऊपर से नीचे ले जाने के लिए एक दरवाजा है, इसी दरवाजे का नाम है ट्राइकस्पिड वाल्व। ठीक है, तो राइट साइड में रहता है, राइट एट्रिया और राइट वेंट्रिकल के बीच में रहता है ट्राइकस्पिड वाल्व। ठीक है, इसको याद रख, कैसे याद रहेगा? राइट लिखते हैं ना, राइट, तो याद रखना कि राइट साइड में होता है ट्राइकस्पिड वाल्व, राइट साइड में होता है ट्राइकस्पिड वाल्व।
कार्टिलेज, कार्टिलेज कल भी बताए थे, कनेक्टिव टिश्यू है जो कि आपका नोज के पास होता है, ईयर के पास होता है। नोज ईयर के पास जो टिश्यू है वो कार्टिलेज है, कनेक्टिव टिश्यू कहलाता है ये। वार्म ब्लडेड एनिमल्स कल भी बताए थे। एव्स, एव्स का मतलब क्या होता है? बर्ड्स। ये वार्म ब्लडेड होता है, इसका खून का टेम्परेचर चेंज नहीं करता है सीजन के हिसाब से। तो हम लोग का खून का टेम्परेचर कांस्टेंट है, गर्मी जाड़ा बरसात हर जगह 37 डिग्री सेल्सियस ही रहेगा, ये चेंज नहीं करेगा, इसलिए हम लोग भी वार्म ब्लडेड है। मछली का चेंज कर जाता है, इसलिए वो लोग कोल्ड ब्लडेड होता है। Full form of ADH, anti diuretic hormone. ADH एक ऐसा हार्मोन है जो कि किडनी के पास से निकलता है, ये किडनी के पास जाता है और किडनी के वो बोलता है कि पानी एब्जॉर्ब कर लो यूरिन से। तो किड आपको पता है कि यूरिन के अंदर बहुत ज़्यादा पानी होता है, 90% तो पानी ही है। तो उतना पानी अगर आपके बॉडी से निकल रहा है और आप अगर पानी ठीक से पी नहीं रहे तो आपका ब्रेन किडनी को बोलेगा कि अब जो यूरिन पास होगा उसमें पानी का मात्रा कम कर दो। तो यही हार्मोन जाता है और किडनी को बोलता है कि अब यूरिन के अंदर पानी को भेजना बंद करो, कम करो, क्योंकि ये इंसान पानी ठीक से पी नहीं रहा है। तो पानी ठीक से पी नहीं रहा है, यूरिन से अगर पानी निकलते जाएगा तो बॉडी में पानी का कमी हो जाएगा। तो यही हार्मोन जाकर के किडनी को बोलता है कि पानी निकालना यूरिन से बंद करो, उसी को बोलते हैं anti diuretic hormone. Earthworm nephridia are excretory organ. Earthworm के अंदर जितना भी एक्सक्रीशन का काम है, एक्सक्रीशन का मतलब वेस्ट मटेरियल का बाहर आना, तो वेस्ट मटेरियल का बाहर आना एक्सक्रीशन कहलाता है, और ये एक ऑर्गन से होता है जिसको बोलते हैं नेफ्रीडिया। सेम हम लोग के पास इसके लिए है किडनी, किडनी से हम लोग का वेस्ट मटेरियल बाहर आ जाता है, और अर्थवॉर्म के पास होता है नेफ्रीडिया। तो किडनी हम लोग के पास है और अर्थवॉर्म के पास नेफ्रीडिया है, ये दोनों का काम होता है वेस्ट मटेरियल को बॉडी से बाहर फेंक देना। ठीक है, तो ये 40 क्वेश्चन था, दो तीन क्वेश्चन बस रिपीट हुआ था, बाकी नया नया क्वेश्चन था। इसको आपको <clears throat> पीडीएफ मिल जाएगा, प्रैक्टिस कर लेना।